I welcome you all my dear students to my channel Ingenious Study. आज हम पढ़ने वाले स्टूडेंट परफेक्ट स्टेट का जो टेंस है वो past perfect tense. Perfect state का मतलब ये जहाँ परफेक्ट नाम आ जाए वहाँ पर क्या होता है, एक्शन खत्म हो जाता है या फिर जो ड्यूरेशन होता है वो टाइम टाइम खत्म हो जाता है। ठीक है स्टूडेंट, तो परफेक्ट का मतलब ये होता है फिनिश। ठीक है, हम्म, तो पास्ट परफेक्ट का मतलब क्या है, पास्ट में कोई काम क्या हो गया है, फिनिश हो चुका था, है ना। जो सब्जेक्ट है वो पास्ट में किसी क्रिया को खत्म कर चुका था। सही बात है स्टूडेंट, है ना। देखो यहाँ पर कुछ समझने वाली चीजें देखो, पास्ट की किसी समय तक, है ना, पास्ट की किसी समय तक या पास्ट की किसी घटना से पहले, है ना, किसी समय से पहले की या किसी समय तक या पास्ट की किसी घटना से पहले कोई काम खत्म हो चुका था, ये बताने के लिए इस टेंस का यूज किया जाता है। समझ में आ गया स्टूडेंट? देखो पास्ट में दो इवेंट हुए, दो घटनाएं घटी, तो किसी एक घटना से पहले ही एक काम हो चुका था। सही बात है, ऐसा आपको बताना है। तो देखो पास्ट में दो घटना घटी, एक पहले ही खत्म हो गई थी और एक बाद में हुई। जो पहले खत्म हुई थी स्टूडेंट, उसको हम लिखते हैं किसमें, past perfect tense में लिखते हैं। मतलब कि इस फॉर्मूले से subject plus had plus V three plus object. और जो बाद में हुई स्टूडेंट पास्ट में, उसको लिखते हैं पास्ट सिंपल वर्ब की सेकंड फॉर्म के साथ। अभी समझ में आएगा आपको, देखो एग्जाम्पल देखो अभी क्लियर हो जाएगा ना। डॉक्टर के आने से पहले ही मरीज की मौत हो चुकी थी। सही बात है, यानी दो इवेंट हुए, डॉक्टर का आना एक एक्शन हुआ और मरीज की मौत हो जाना ये दूसरा एक्शन हुआ। तो कौन सा एक्शन पहले हुआ था स्टूडेंट? मरीज की मौत का होना पहले एक्शन हुआ है ना। ये जो एक्शन था ये फर्स्ट एक्शन था और डॉक्टर बाद में आया ना स्टूडेंट, है ना, तो ये सेकंड नंबर का एक्शन था। तो फर्स्ट नंबर का जो एक्शन था पास्ट का, उसको लिखते हैं past perfect tense में। पास्ट परफेक्ट मतलब क्या होता है, subject plus had plus V three लगाकर हम लिखते हैं। और जो सेकंड एक्शन है उसको we to में लिखते हैं पास्ट सिंपल में वर्ब की सेकंड फॉर्म के साथ। तो वैसे यहाँ पर किया, देखो the patient had died, the patient आपका सब्जेक्ट है, हैड हो गया हेल्पिंग वर्ब और डाइड वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी पेशेंट पहले ही मर चुका था before the doctor came, doctor के आने से पहले। डॉक्टर बाद में आया ना, बाद की एक्शन है इस, है ना, इसलिए इसको वर्ब की सेकंड फॉर्म केम लगा के लिखा गया। समझ गए, यही कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट। कभी भी ये पास्ट परफेक्ट, ये past perfect tense जो होता है ना, अकेला यूज नहीं किया जाता है ना, ऐसा नहीं लिख सकते the patient had died. समझ गए। अब इसके कुछ रूल है, अकेला लिखते हैं तो उसके लिए कुछ एडवर्ब लगाते हैं, वो सब जब हायर लेवल का मैं टेंस पढ़ाऊंगा तब आपको बताऊंगा ना। टीचर के आने से पहले ही राहुल अपना होमवर्क खत्म कर चुका था, यानी टीचर बाद में आई और होमवर्क पहले ही हो गया, तो जो पहले हो गया तो उसको पास्ट परफेक्ट नहीं लिखेंगे। देखो Rahul had completed his homework, Rahul ने अपना काम खत्म कर चुका था before the teacher came into the class. Before मतलब पहले ही, किसके पहले, इसके पहले कि टीचर क्लास में आए उसके पहले ही, है ना।
जब मैं उससे मिलने गया तो वह पहले, पगले लिख दिया यार, सॉरी सॉरी है ना, पहले है वो, है ना, वह पहले ही बाजार गया हुआ था, मतलब समझे, जब मैं उससे मिलने गया तो पहले से ही बाजार गया हुआ था, पहले ही मतलब पहले से ही बाजार गया हुआ था, समझे। तो when I went to meet him, देखो मैं पहले जो मिलने गया वो सेकंड एक्शन है, और बाजार गया था वो पास्ट का भी पास्ट एक्शन है, समझ गया, पास्ट का भी पास्ट मतलब पास्ट परफेक्ट है ना, तो ये पहले खत्म हो गया एक्शन, तो इसलिए इसको हमने पास्ट परफेक्ट में लिखा है। देखो when I went to meet him, जब मैं गया, वेंट we to, क्योंकि बाद में मिलने गया ना, went to meet him, he had already gone to market, we he had already gone to market, वो पहले ही मार्केट जा चुका था, समझ गए। तो फॉर्मूला क्या है, subject had plus V three और ऑब्जेक्ट। लेकिन बच्चों अभी हम अभी बहुत हाई लेवल का टेंस नहीं पढ़ रहे हैं, नॉर्मल लेवल पढ़ रहे हैं, इसलिए आपको ये सेकंड क्लॉज जो है वर्ब की सेकंड फॉर्म ये नहीं भी दिखेगी तब भी हम सेंटेंस को बनाएंगे, समझे। देखो कैसे, past perfect tense का मतलब तो अभी मैंने आपको बता ही दिया है ना, देखो लो ये कुछ पढ़ लेना आप लोग, है ना। देखो अब इसके सीधे हम एग्जाम्पल देख रहे थे, क्रिया के अंत में क्या आता है, पहचान देखो क्या है, आ ई ए है ना, ये अक्षर आते, या था के बाद था थे थी, मतलब गए थे, आए थे, किए थे, है ना, गया था, आया था, गए थे, इस टाइप से कोई काम। तो ये देखो अब यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दी देख लेते हैं, मैंने आपको बता दिया। मैंने उसे सुबह दस बजे फ़ोन किया था। अब ये सेंटेंस अकेला बोलना गलत बात हो जाएगी स्टूडेंट, लेकिन अभी हम ऐसे ही पढ़ने वाले हैं, है ना, जबकि ऐसा इस सेंटेंस को अकेला ऐसा नहीं बोल सकते हम लोग, ये गलत सेंटेंस अगर देखा जाए तो, लेकिन हम अभी सीख रहे हैं इसलिए हम इसे ऐसे ही पढ़ेंगे, ऐसे ही सीखेंगे, है ना। ये अधूरा सेंटेंस समझ लीजिए, गलत नहीं, एक प्रकार से अधूरा सेंटेंस, इसके साथ और कुछ होना था। <coughs> सॉरी, मतलब किसी एक एक्शन के पहले, पास्ट में दो एक्शन हुए, उस किसी एक एक्शन के पहले ये काम हो चुका था, ऐसा आपको दिमाग में सोचना है, समझ गए। जैसे मैंने उसे सुबह दस बजे फ़ोन किया था, समझ गए स्टूडेंट, तो दस बजे फ़ोन किया था मतलब वो दस बजे फ़ोन कर चुका था। I had called him at ten in the morning, मैं उसे फ़ोन कर चुका था दस बजे, है ना। तो इसके सामने आप इमेजिन कर सको, आपके ब-, बोलने से पहले ही, आपके बताने से पहले ही मैं दस बजे ही उसे फ़ोन कर चुका था, ऐसा कुछ एक्शन आप इमेजिन कर सकते हो, सही है। वह आया था, he had come, समझ गए। वे यहाँ आए थे, they had come here, सही है। मैं वहाँ गया था, I had gone there, सही है। तो अभी ऐसे ही सीखो आप लोग, है ना। जब हम कंपैरिजन करेंगे पास्ट सिंपल और पास्ट परफेक्ट में, तब आपको पता चल जाएगा। मैंने उसे बताया था, I had told him, मतलब उसके पूछने से पहले ही मैंने बताया था, मतलब किसी घटना से पहले ही, समझ गए। तो ये आपको इमेजिन करना है, अधूरी बात समझ लो इसको, है ना। मैंने उससे पूछा था, I had asked him, सही है।
उसने मुझे वचन दिया था, है ना, he had given me a promise. हम वहाँ एक बार गए थे, we had gone there once, है ना, we had gone there once, है ना। हम आठ लोग वहाँ गए थे, eight of us had gone there. उसने मुझे वहाँ आने की, जाने की सलाह दी थी, he had advised me to go there. सही है, अभी ऐसे ही समझो, है ना। हमने उसकी अनुमति ली थी, we had taken his permission. मतलब निकलने से पहले, मतलब किसी पास्ट में किसी चीज़ के पहले ऐसा हुआ था, है ना, वो निकलने से पहले हमने उसकी परमिशन ली थी, तो ये अधूरा सेंटेंस समझो, निकलने से पहले वाला सेंटेंस अभी यहाँ लिखा नहीं, अभी ऐसे ही सीखो, है ना। वह मुझे भूल गया था, ही हैड फॉरगॉटन मी, क्योंकि ये टेंस अकेला यूज़ किया ही नहीं जाता, रूल यही है। इसके साथ कहीं ना कहीं पास्ट सिंपल टेंस यूज़ किया जाता है, ये अकेला सही नहीं होता, लेकिन हमने अकेला यूज़ किया है क्योंकि हमारा भी प्रारंभिक लेवल है ना, शुरू का स्टार्टिंग लेवल है। हमने उन्हें, उन्हें आमंत्रण दिया था, वी हैड इनवाइटेड देम, सही बात है। देखो आगे, भूतकाल में किसी निश्चित वक्त, और कुछ समझो, भूतकाल में किसी निश्चित वक्त के पहले शुरू हुई कोई क्रिया उस वक्त भी शुरू ही थी, ऐसा दर्शाने के लिए भी पूर्ण भूतकाल का प्रयोग किया जाता है। जैसे कि in 1985 I had invite lived in Mumbai for 10 years, यानी उन्नीस सौ पचासी में मुझे मुंबई में रहते हुए 10 साल हो चुके थे। मतलब 10 साल से मैं मुंबई में रह रहा था, लेकिन उसके बाद भी और कुछ साल रहा, लेकिन 1985 तक मैं 10 साल से रह रहा था। मतलब पास्ट में कोई एक्शन क्या थी, चालू थी, सही है, लेकिन उसमें कुछ काम कंप्लीट भी हो गया था, ऐसा दर्शाने के लिए भी हम ये चीज़ बोल सकते हैं। हो सकता है कि 1985 के बाद भी रहा होगा, लेकिन हम क्या कहना चाह रहे हैं कि 1985 में मुझे मुंबई में रहते हुए 10 साल हो चुके थे। तो इस टाइप के सेंटेंस में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। समझ गए स्टूडेंट, बस इतना ही था आज का, है ना। तो हम बाद में एक लेक्चर लेंगे, उसमें एक आ, हम आपको बताएंगे स्टूडेंट कि past perfect tense और पास्ट सिंपल टेंस में क्या डिफरेंस होता है, ठीक है ना। तब आपको बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। अभी आप इसे ऐसे ही समझिए, ठीक है ना, कि क्रिया के अंत में ता था, ये था, है ना, कर चुका था, चुके थे, इस टाइप के सेंटेंस में ही हम इस टेंस को यूज़ करते हैं। अभी इतना ही जानकारी आपके लिए सफिशिएंट है। Okay, thank you very much student. अगर पसंद आया होगा वीडियो तो ज़रूर मुझे बताइएगा। ये जो सेंटेंस ये बिल्कुल राइट है, है ना, इसको हम ऐसे यूज़ करते हैं। Okay, thank you very much my dear student. Okay.